हाय फ्रेंड्स, मैं आकांक्षा G.k with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने वाले हैं सामुदायिक tikakaran पर एक लेख लिखिए, मिशन इंद्रधनुष पर टिप्पणी लिखिए और bakalpik tikakaran प्रणाली को समझाइए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, हमारे मेंस के दृष्टिगत क्वेश्चन है और ये स्वास्थ्य टॉपिक है आपका, चाहे नया सिलेबस हो, नए सिलेबस में tikakaran बहुत अच्छे से मेंशन किया हुआ है, चाहे पुराना सिलेबस हो, दोनों ही सिलेबस के अकॉर्डिंग ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके अलावा एक बहुत ज़रूरी इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहती हूँ फ्रेंड्स कि मेरा जो चैनल है वो G.k with akanksha, akanksha Sharma का है। जैसा कि आप लोग नोट्स लेते हैं तो अकाउंट डिटेल में भी आपको आकांक्षा शर्मा ही नाम से होता होगा और मैं आकांक्षा जैन नहीं हूँ, मैं डीएसपी आकांक्षा जैन बिल्कुल नहीं हूँ। तो आप प्लीज़ इस बात से ध्यान रखिएगा, मेरा चैनल केवल G.k with akanksha है और कोई मेरा चैनल नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का क्वेश्चन। आज का क्वेश्चन है हमारा सामुदायिक tikakaran पर एक लेख लिखिए। और फ्रेंड, जो आप नोट्स पढ़ रहे हैं, ये नोट्स जो हैं ये मेरे health के नोट्स हैं। तो ये health के नोट्स को मैं आपको, चाहे आप नए सिलेबस का लेंगे तो आपको health का नोट्स एक अलग टॉपिक मिलेगा और पुराना का लेंगे तो आप अलग अलग health के बनाए हुए हैं तो आप ये ले सकते हैं। इसके अलावा देखते हैं सामुदायिक tikakaran पर एक लेख लिखिए। तो सामुदायिक tikakaran का शुभारंभ कब हुआ था? 1985 में हुआ था और 1985 में इसका शुभारंभ खसरे के टीके से हुआ था। सामुदायिक tikakaran का शुभारंभ 1985 में हुआ था और खसरे के टीके से हुआ था। 1990 में विटामिन ए के पूरकता कार्यक्रम को इसमें जोड़ा गया। 1990 में इसमें क्या जोड़ा गया? 1990 में विटामिन ए के पूरकता कार्यक्रम को इसमें जोड़ा गया। इसका उद्देश्य क्या है सामुदायिक tikakaran का? सामुदायिक tikakaran का उद्देश्य है प्रबंधन की देखरेख करना, वैक्सीन के निर्माण से आत्मनिर्भरता प्राप्त करना, तेजी से tikakaran कवरेज को बढ़ाना, मतलब कैसा क्या प्रबंधन हो रहा है इसका देखरेख करना है, वैक्सीन के निर्माण से कैसे हम आत्मनिर्भरता प्राप्त कर सकते हैं वो देखना है, तेजी से tikakaran कवरेज को बढ़ाना है और सेवाओं की गुणवत्ता में सुधार करना है। इस सामुदायिक जो प्रणाली है उसके तहत tikakaran समय किन किन tikakaran को टीका को शामिल किया गया है? तो इसके अंतर्गत BCG के टीके को शामिल किया है, DPT के टीके को शामिल किया है, TT के टीके को शामिल किया है, खसरे के 2 खुराकों को शामिल किया है, हेपेटाइटिस बी को शामिल किया है, OPV को शामिल किया है। तो इनको सामुदायिक tikakaran प्रणाली के अंतर्गत शामिल किया है। तो शुभारंभ कब हुआ, क्या जोड़ा गया, इसका उद्देश्य क्या था और इसमें क्या क्या कौन कौन से टीके शामिल किए गए, तो ये आपका हमारा आंसर हो जाएगा कि सामुदायिक tikakaran क्या होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मिशन इंद्रधनुष पर लेख लिखिए। तो मिशन इंद्रधनुष का आरंभ हुआ था 25 दिसंबर 2014 को। मिशन इंद्रधनुष का आरंभ कब हुआ था? 25 दिसंबर 2014 को हुआ था। यह एक राष्ट्रव्यापी पहल है। क्या है ये? एक राष्ट्रव्यापी पहल है। इसका विशेष ध्यान देश के 201 जिले पर है। 25 दिसंबर 2014 को मिशन इंद्रधनुष का आरंभ हुआ। यह एक राष्ट्रव्यापी पहल है। इसका विशेष ध्यान देश के 201 जिलों पर है।
आंशिक tikakaran या इससे पूरी तरह वंचित बच्चों को लाभ पहुंचाना ही इसका प्रमुख उद्देश्य है। मिशन इंद्रधनुष का क्या उद्देश्य है? आंशिक tikakaran या इससे पूरी तरह से वंचित बच्चों को लाभ पहुंचाना मिशन इंद्रधनुष का उद्देश्य है। देश के चुनिंदा जिलों में जापानी इंसेफेलाइटिस के खिलाफ tikakaran अभियान चलाया जाएगा। इसमें क्या होगा? देश के चुनिंदा जिलों में जापानी इंसेफेलाइटिस के खिलाफ tikakaran अभियान चलाया जाएगा। इसके प्रावधान क्या क्या हैं? तो इसके प्रावधान है नंबर 1, गर्भवती महिलाओं का tikakaran भी कराया जाएगा। tikakaran अभियान लगातार 4 महीनों तक चलाया जाना चाहिए। पोलियो उन्मूलन कार्यक्रम में सीख लेते हुए सूक्ष्म योजनाएं बनानी होगी। इसमें हमें क्या करना होगा? पोलियो उन्मूलन कार्यक्रम से सीख लेते हुए हमें सूक्ष्म योजनाएं इसमें बनानी होंगी। 2020 तक सभी बच्चों तक पहुंचने का इसमें लक्ष्य रखा गया है। वैक्सीन कोल्ड चेन प्रबंधन, वैक्सीन कोल्ड चेन प्रबंधन मध्य प्रदेश के 15 जिलों को इसके तहत चुना गया है। क्या है? मध्य प्रदेश के 15 जिलों को इसके तहत चुना है। भारत सरकार के इंद्रधनुष कार्यक्रम के तहत पूर्ण tikakaran अभियान से लाखों बच्चों को बीमारियों और असामयिक मृत्यु से इसमें रोका जा सकता है। क्या है? भारत सरकार के इंद्रधनुष कार्यक्रम में पूर्ण tikakaran अभियान में लाखों बच्चों को बीमारी और असामयिक मृत्यु से इसमें रोका जा सकता है इस प्रणाली द्वारा। तो याद रखिएगा, सबसे पहले मिशन इंद्रधनुष का प्रारंभ हुआ और ये क्या है, इसमें किस पे ध्यान दिया जा रहा है, तो ये एक राष्ट्रव्यापी पहल है। 25 दिसंबर 2014 को ये प्रारंभ हुआ। देश के 201 जिलों पर इसमें ध्यान दिया जा रहा है। इसका जो उद्देश्य है, जो आंशिक tikakaran हुआ है उसका लक्ष्य पूरे बच्चों तक इसका लाभ पहुंचाना है। देश के चुनिंदा जिलों को में जापानी इंसेफेलाइटिस के खिलाफ tikakaran अभियान चलाया जाएगा। कब चलाया जाएगा? देश के चुनिंदा जिलों में इसके खिलाफ अभियान चलाया जाएगा। प्रावधान क्या है? गर्भवती महिलाओं का tikakaran कराया जाएगा। tikakaran अभियान लगातार 4 महीनों तक चलाया जाना चाहिए। कब तक? 4 महीनों तक लगातार चलाना चाहिए। पोलियो उन्मूलन कार्यक्रम से सीख लेते हुए सूक्ष्म योजनाएं बनानी होंगी। इसमें क्या होगा? पोलियो उन्मूलन कार्यक्रम से सूक्ष्म योजनाएं, छोटी छोटी योजनाएं बनानी होंगी ताकि ज़्यादा अच्छे से उद्देश्य को प्राप्त हम कर पाएँ। 2020 तक सभी बच्चों तक पहुंचने का इसमें लक्ष्य रखा गया है। वैक्सीन कोल्ड चेन प्रबंधन मध्य प्रदेश के 15 जिलों को इसके तहत चुना गया है। और भारत सरकार के इंद्रधनुष कार्यक्रम के तहत पूर्ण tikakaran अभियान के में लाखों बच्चों को बीमारियों और असामयिक मृत्यु से इसमें रोका जा सकता है। <clears throat> Next question है, भारतीय परिदृश्य में tikakaran को समझाओ। तो भारत में हर साल 2.7 करोड़ बच्चे पैदा होते हैं। तो हमको भारतीय स्थिति बताना है। तो भारत में हर साल 2.7 करोड़ बच्चे पैदा होते हैं। करीब 18.3 लाख बच्चे अपना 5वां जन्मदिन मनाने से पहले ही मर जाते हैं। भारत में ये देखा गया है कि 5 लाख बच्चे tikakaran से होने वाली बीमारियों के चलते, हर मतलब tikakaran तो होता है लेकिन उन्हीं की जो बीमारियां हैं उनके चलते दम तोड़ देते हैं।
जिसमें बाल मृत्यु जो है वो सबसे अधिक है। भारत में प्रत्येक 3 बच्चों में एक बच्चा सार्वभौमिक tikakaran के तहत पूर्ण tikakaran का लाभ नहीं ले पाता। मतलब 3 बच्चों में से एक बच्चा ऐसा है जो पूरी तरह से टीका का लाभ नहीं ले पाता है। शहरी क्षेत्रों में 5% जबकि ग्रामीण इलाकों में 8% बच्चे tikakaran से, मतलब ग्रामीणों की स्थिति ज़्यादा खराब है। शहरों में 5% और ग्रामीणों में 8% बच्चे इससे वंचित हो जाते हैं। भारत सरकार ने बाल मृत्यु दर रोकने के लिए सबसे कम लागत में प्रभावी tikakaran शुरू करने का कार्यक्रम चलाया है। भारत सरकार ने क्या किया है? बाल मृत्यु दर रोकने के लिए सबसे कम लागत में प्रभावी tikakaran शुरू करने का कार्यक्रम चलाया है। भारत का व्यापक tikakaran कार्यक्रम देश में सबसे बड़ा सार्वजनिक स्वास्थ्य उपायों में से एक है। भारत का जो व्यापक tikakaran कार्यक्रम है सबसे बड़ा सार्वजनिक स्वास्थ्य उपायों में से एक है। इसके तहत क्या होता है? इसके तहत देश भर के 35 राज्यों में 27,000 वैक्सीन भंडारण इकाइयों के साथ एक व्यापक वैक्सीन वितरण प्रणाली काम कर रही है। क्या हो रहा है इसके तहत? देश के 35 जो राज्य हैं उनमें 27,000 वैक्सीन भंडारण इकाइयों के साथ एक व्यापक वैक्सीन वितरण प्रणाली काम कर रही है। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स हम ये आंसर को मेंशन कर सकते हैं। इस प्रकार से हमने अपना ये आंसर कंप्लीट किया। ये फ्रेंड्स मेरे मेंस के नोट्स हैं, आप देख सकते हैं। ऊपर ये प्रीलिम्स का नोट्स है, फिर ये मेंस के नोट्स हैं, फिर ये सॉल्ड पेपर है। तो आप ये देख सकते, अगर आप ये लेना चाहते हैं, अगर आप पूरा पैकेज लेना चाहते हैं तो पूरा पैकेज ले सकते हैं। अगर आप केवल प्री लेना चाहते हैं तो ऊपर वाला प्री का है, आप प्री ले सकते हैं। अगर आप मेंस लेना चाहते हैं तो मेंस ले सकते हैं। अगर आप सॉल्ड पेपर लेना चाहते हैं तो आप सॉल्ड पेपर ले सकते हैं। इसके अलावा ये फ्रेंड इसकी डिटेल में दे दी हूँ आपको। और ये प्रीलिम्स का नोट्स है फ्रेंड। इसके अलावा एक और सूचना देना चाहती हूँ, वो मैं आपको बताती हूँ फ्रेंड्स। ये अनअकैडमी पे आप लाइव क्लास अटेंड कर सकते हैं, यहाँ पे फ्री लाइव टेस्ट दे सकते हैं आप। आपको सबसे पहले क्या करना है, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, आपको सबसे पहले अनअकैडमी की ऐप इंस्टॉल करना है। वहाँ पे आपको अपने आईडी या फ़ोन नंबर से लॉगिन करना है। फिर आप जो भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं या जो भी पेपर की तैयारी करना चाहते हैं आपको यहाँ पे चुन लेना है। इसके बाद आपको एक फ्री क्लास, लाइव क्लास होगी जहाँ पे आपको डेमो देखने को मिलेगा कि कैसे यहाँ पे पढ़ाया जाता है। इसके अलावा एक फ्री लाइव टेस्ट भी आप वहाँ पे दे सकते हैं। टेस्ट में आपको डाउट क्लियर होंगे, इस प्रकार के टेस्ट होगा, ये ऑप्शन दिए जा रहे हैं। और यहाँ पे जो भी पढ़ाएगा उसकी आप PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। जो भी आपने पढ़ा है वो PDF download कर सकते हैं। आप अपने यहाँ पे क्वेश्चन भेज सकते हैं, आंसर भेज सकते हैं। आपको अगर कोई डाउट आपके मन में है तो आप अपने डाउट को सॉल्व कर सकते हैं। हर टेस्ट के बाद आपको एक स्कोर कार्ड मिल जाएगा, वो स्कोर कार्ड आपको आप देख सकते हैं कि आपकी स्थिति क्या है। और आप पेड भी, जो पेड ग्रुप है और आपका जो फ्री ग्रुप है, दोनों का ही अंतर आप समझ लीजिए। जो फ्री क्लास रहती है, फ्री क्लास में आपको लिमिटेड सिलेबस दिया होता है, जबकि जो अनअकैडमी का जो पेड क्लास होती है उनमें कंप्लीट सिलेबस कवर कराया जाता है। कभी कभी प्रैक्टिस सेट होते हैं फ्री क्लास में, जबकि प्लस में हमेशा ही आपको अनलिमिटेड प्रैक्टिस सेट मिलता है। यहाँ पे ओकेशनल PDF मिलता है और यहाँ पे आपको प्लस में अनलिमिटेड PDF notes मिलता है। लिमिटेड डाउट सॉल्व कर सकते हैं आप फ्री क्लास में, जबकि प्लस क्लास में आप सभी प्रकार के डाउट सॉल्व कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप ये कर सकते हैं। इस प्रकार से अनअकैडमी आपके लिए ये और प्रस्तुत कर रहा है एक कि आप अगर उनका प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको ये पत्रिका मिलेगी अर्धवार्षिक समसामयिकी की, जिसमें पूरा करंट अफेयर्स दिया होगा बहुत सरल लैंग्वेज में। इसी प्रकार आपके तैयारी के लिए प्रश्नों का बैंक मिलेगा, हज़ारों प्रश्न रहेंगे, जिससे आप अपनी प्रैक्टिस अच्छी बना सकते हैं। और ये डिटेल दी हुई है कि अक्टूबर में कौन कौन से कोर्सेज़ हैं और नवंबर में कौन कौन से कोर्सेज़ हैं, आप देख सकते हैं। आप मुझे व्हाट्सएप पे भी इसकी डिटेल ले सकते हैं। इसके साथ अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं और आप मेरी आईडी यूज़ करते हैं akanksha.gk, तो आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। मेरी जो अनअकैडमी पे जो आईडी है वो आकांक्षा शर्मा के नाम से है, आप चेक कर सकते हैं वहाँ पे, और यहाँ पे आपको इसमें डिस्काउंट मिल जाएगा। तो अगर आप अनअकैडमी ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। Okay friend, thank you.